जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आपकी निरंतरता इसी प्रकार बनी हुई है और साथ में एक युद्ध स्तर पे आप तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि हमेशा एक विद्वान पे, एक पर्सनालिटी पर और एक <clears throat> बेहतर व्यक्ति के ऊपर चर्चा होती है जो कि अपने समय के नायक रहे हैं, उन पे चर्चा होती है, उसके बाद जो है हमारा सत्र प्रारंभ होता है। तो आइए अब्राहम लिंकन साहब के इन पंक्तियों को, इनके अनुभव को, इनके उद्देश्य को, विच-, इनकी विचारधाराओं को पहले समझेंगे, then उसके बाद हम अपना प्रश्न सत्र प्रारंभ करेंगे। तो आइए, और हमारा मुख्य उद्देश्य है किसी भी पंक्तियों को, किसी भी जो है हमारा अनमोल वचन को समझने का, वह हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, मतलब हमें जो सरकारी नौकरी लेनी है उसके उद्देश्य से सारी चीजें हम समझेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं कि जब कोई व्यक्ति कहता है कि वो ये नहीं कर सकता है, क्या बात है यहाँ कि कोई व्यक्ति कह रहा है कि वो नहीं कर सकता किसी भी चीज को, तो असल में वो दो चीज कह रहा होता है कि अब्राहम लिंकन साहब के अनुभव इस प्रकार से आ रहे हैं कि वो ये कह रहे हैं कि दो प्रकार के कौतूहल, दो प्रकार की विचारधाराएं एक मनुष्य के अंदर उत्पन्न होती है। इस प्रकार की विचारधारा रखने के बाद समय जो कि क्या है आपका कि नहीं कर सकता, वो विचारधाराएं क्या क्या है कि या तो मुझे पता नहीं है, या तो मुझे पता नहीं है कि ये कैसे होगा, और दूसरी विचारधारा बोलती है कि मैं इसे करना नहीं चाहता। आशा करता हूं मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी और इसे जो है अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं से रिलेट करना है और आप इसे किसी भी वे पे ले जा सकते हैं। आशा करता हूं मेरी बातें समझ होगी, समझ में आ गई होगी। ज्यादा समय ना लेते हुए हमारा प्रश्न सत्र प्रारंभ करते हैं, जो कि भारतीय इतिहास हमारा विषय चल रहा है, जिसमें हम मध्यकालीन भारत के इतिहास के बारे में चर्चा कर रहे हैं। और मध्यकालीन भारत का इतिहास जो है आपका, उसमें हम देख रहे हैं दिल्ली सल्तनत। दिल्ली सल्तनत में हमने पहले पढ़ा गुलाम वंश, और गुलाम वंश के बारे में बाद में हम पढ़ने वाले हैं खिलजी वंश। तो खिलजी वंश प्रारंभ करते हैं हम कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ देख सकते हैं कि दिल्ली सल्तनत के अगर राजवंशों की बात की जाए तो मैं बार-बार बोलता हूं कि स्ट्रक्चर दिमाग में सेट होना चाहिए, सारा सीक्वेंस हमारे दिमाग में सेट होगा किसी भी विषय के बारे में तो हमें पढ़ने में आसानी होगी। तो आसानी करने के लिए जो है स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से बनाया गया है। देख सकते हैं आप कि पहला हमने पढ़ा है गुलाम वंश, गुलाम वंश के बारे में बाद में पढ़ेंगे हम, जो आज पढ़ने वाले हैं खिलजी वंश, फिर उसके बाद हम तुगलक वंश पढ़ेंगे, फिर सैयद वंश पढ़ेंगे, देन उसके बाद लोधी वंश पढ़ के हम आगे बढ़ेंगे। आशा करता हूं मेरी बातें आप लोगों को समझ में आई होगी। इसी सीक्वेंस में हमें पढ़ना है। आगे बढ़ते हैं छात्रों कि इसमें जो है दिल्ली सल्तनत में यहाँ दिखाई दे रहा है गुलाम वंश। तो गुलाम वंश को एक क्विक रिवीजन फॉर्मेट में हम चर्चा करते हैं। जो बच्चा इसे पहली बार पढ़ देख रहा होगा इस वीडियो को, तो वो जो है पहला वीडियो जाके देखे, जिससे कि उसका सीक्वेंस अच्छी तरह से बने। और याद रखिएगा, जो बच्चा पहली बार इस चैनल में आया है तो चैनल को पहले सब्सक्राइब करे। क्लियर। अब जो है आगे बढ़ते हैं कि कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में पढ़े, जो कि आपका संस्थापक रहा है किसका, गुलाम वंश का। और इसने जो है दो प्रकार का निर्माण करा है, एक तो कुतुब मीनार और दूसरा आपका कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद। और कुतुब, कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद और कुतुब, कुतुब मीनार को याद रखना है, जो कि हमारे खिलजी वंश में भी काम आएगा। अब याद रखना है कि आपका कुतुबुद्दीन ऐबक लाहौर में रह के ही प्रशासन संभाल रहा था, दिल्ली को इसने राजधानी नहीं बनाई, इसीलिए जो है वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश को कहा जाता है। और लाहौर में जब वो कुतुबुद्दीन ऐबक रह के प्रशासन कर रहा था, शासन कर रहा था, तो आपका चौगान खेलते हुए उसकी मृत्यु हो गई। चौगान जो है वर्तमान में अगर देखें तो पोलो गेम है, उसके प्रकार वो गेम है, तो उसमें जो है उसकी मृत्यु हो गई गिर के घोड़े से। देन उसके बाद इल्तुतमिश की बात करें तो इल्तुतमिश के बारे में बात करने के समय में याद रखना है छात्रों कि इल्तुतमिश जो है वो आपका दिल्ली सल्तनत का जो सिस्टमेटिक प्रशासन जो स्टार्ट किया वो इल्तुतमिश ने स्टार्ट किया। इसने जो है एक दल बनाया जिसका नाम था तुर्कान चहलगानी, और तुर्कान चहलगानी जो है चालीसा दल के रूप में जाना जाता है। उसमें तुर्क राजाओं को जो है आपका तुर्क सरदारों को जो है शामिल किया जाता था और जो है प्रशासन वो अपने अपने स्तर में करते थे। क्लियर। देन उसके बाद आगे बढ़े कि इनकी बेटी रही रजिया सुल्ताना, जो कि दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासक के रूप में सामने आई। ठीक है, पुरुषों के समान ये वस्त्र धारण करती थी। आगे बढ़ते हैं, गयासुद्दीन बलबन के बारे में चर्चा करें तो रक्त और लौह की नीति अपनाने वाला शासक कौन था? गयासुद्दीन बलबन। ये भी चालीसा सदस्य के अंतर्गत आता था, जो कि चालीसा को समाप्त करता है और आपका दिल्ली सल्तनत का सुल्तान के रूप में राजा राज करता है। अब जो है इसकी रक्त और लौह की नीति क्या थी कि इसने जो है सिजदा और पाबोस की प्रथा प्रारंभ करी, मतलब कि राजा सामने आया तो उसे सिजदा करना है और उसके पैर को चूमना है, इस प्रकार की सजा। तो इतना क्रूर था कि इसका भाई भी इसके सामने आया तो उसको भी इसने गर्दन कटवा दिया। ठीक है, और इसका प्रशासन सुदृढ़ और बहुत ही आपका <clears throat> आशावादी रहा है। उसके बाद आप देखें कि कैकुबाद और क्यूमर्स के बारे में चर्चा करें तो गयासुद्दीन बलबन, सॉरी आपका गयासुद्दीन बलबन बोलता हूं भाई, जो आपका जलालुद्दीन खिलजी थे इन्हीं के सेनापति थे और कैकुबाद क्यूमर्स की हत्या करते हैं और खिलजी वंश स्टार्ट होता है। तो आइए छात्रों, इतना बात आप लोग को समझ में आया होगा और स्टार्ट करते हैं हम दिल्ली सल्तनत में खिलजी वंश के बारे में। तो यहाँ देख सकते हैं हम सबसे पहले चर्चा करेंगे जलालुद्दीन खिलजी के बारे में, देन उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न हमेशा देखने को मिलता है। देन उसके बाद कुतुबुद्दीन मुबारक मुबारक खिलजी, उसके बाद आपका नसरुद्दीन खुसरो शाह के बारे में चर्चा करेंगे। ज्यादा समय ना लेते हुए हमारा सत्र जो है उसे प्रारंभ करते हैं। वैसे प्रारंभ हो चुका है, चल रहा है कंटिन्यू, ठीक है, अचानक निकल जाता है फ्लो फ्लो में, ठीक, तो भाई नाराज नहीं होइएगा। आगे बढ़ते हैं। अब खिलजी वंश देखते साथ कुछ तो आया होगा दिमाग में, नहीं आया होगा तो अच्छी बात है भाई, मैं याद दिला देता हूँ, लेकिन मूवी देखने नहीं भिड़ना है, मैं बार बार बोलता हूँ। आपका एक मूवी आई थी पद्मावत, पद्मावत में जो सीक्वेंस देखा उसी प्रकार के चीज़ें घटनाएं जो है इसमें होगी, लेकिन जो परीक्षा उपयोगी तथ्य है उसे याद रखना है, ठीक है। तो आशा और मैं जानता हूं कि कुछ छात्रों ने पद्मावत देखा होगा, ठीक है, जो कि मलिक मोहम्मद जायसी के ने आपका लिखा था। तो ये देखें कि खिलजी वंश में जलालुद्दीन खिलजी जो है वो संस्थापक रहे हैं। जलालुद्दीन खिलजी की बात करें तो ये एक वृद्ध व्यक्ति थे जिसने जो है आपका दिल्ली के सुल्तान के रूप में अपना शासन स्थापित किया। और आपका याद रखना है कि इसके ही सेनापति थे, इसके ही भतीजे थे और इसके ही दामाद थे आपका कौन, आपका अलाउद्दीन खिलजी। अब ये कैसा हुआ सर कि इसके जो है सेनापति भी रहे, इसके भतीजे भी रहे और इसके दामाद भी रहे। दरअसल पहले वो सेनापति थे और जो है पहले तो वो भतीजे थे, उसके बाद जो है भतीजे को ही इसने जो है सेनापति बनाया अलाउद्दीन खिलजी को। और अलाउद्दीन खिलजी का ही विवाह जो है किसके साथ कराया, अपनी पुत्री का विवाह जो है इसके साथ करवाया, अलाउद्दीन खिलजी के साथ जलालुद्दीन खिलजी ने, ठीक है। तो ये जो है संस्थापक के रूप में आते हैं। अगर इनके समय की घटनाक्रम देखा जाए तो आपका मलिक छज्जू का विद्रोह सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न रहा है। मलिक छज्जू कहाँ, आइए नक्शे में देखते हैं। पहले सारी चीजों को नक्शे में देख के पढ़ना चाहिए, मैं हमेशा बोलता हूं आप लोगों को। आइए नक्शे की ओर चलते हैं। तो यहाँ देखिए नक्शा कि आपका दिल्ली सल्तनत में अगर देखें हम तो आपका याद रखना है कि कड़ा मानिकपुरी वाला क्षेत्र में था एक आ, मतलब सूबेदार था जिसका नाम था मलिक छज्जू। इसने जो है जलालुद्दीन खिलजी के शासनकाल के समय में, दिल्ली सल्तनत के समय में विद्रोह कर दिया और जो है जलालुद्दीन खिलजी ने इसके दमन को दबा दिया। क्लियर है? तो इससे प्रश्न पूछा जा पूछा जा सकता है। देन आगे बढ़ते हैं। इसमें देखिए कि इसमें इसने अपना राज्य अभिषेक आपका कैलूगढ़ी में कराया, जिसे कि आपका किलोखरी भी कहा जाता है। मतलब दिल्ली में इसने अपना राज्याभिषेक नहीं करवाया, ठीक है। तो ये उतना मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। बाद में एक साल जो है, एक साल बाद जो है दिल्ली आया। वैसे शासन ही कितना किए हैं, छः साल किए हैं बस। और छः साल बाद जो है बारह सौ छियानवे में अलाउद्दीन खिलजी ही इसकी मृत्यु कर, मतलब आपका मर्डर कर देता है, हत्या कर देता है, ठीक है। रणथंभौर अभियान, तो रणथंभौर अभियान याद रखना है कि हम्मीर देव नाम का शासक था रणथंभौर वाले एरिया में, राजस्थान वाले क्षेत्र में, और इसके ऊपर जो है आक्रमण करना चाहते थे, लेकिन जो है वहाँ के किले की व्यवस्था की वजह से जो है वो आपका सफल नहीं हो पाए। देन उसके बाद मंगोलों का आक्रमण, मंगोलों का आक्रमण कंटिन्यू होता रहा है। तो मंगोलों का आक्रमण हुआ इनके समय में। सिद्धि मौला को <coughs> सॉरी मृत्युदंड, सिद्धि मौला एक सूफी संत थे और जो है सुल्तान को ऐसा लगने लगा कि जो है सिद्धि मौला इनके जो है आपका षड्यंत्र रच रहे हैं इनकी हत्या के लिए, तो है इन्होंने इसको मृत्युदंड दिलवा दी। देवगिरी अभियान मोस्ट इंपॉर्टेंट, देवगिरी अभियान ही वैसा अभियान है जिसमें जो है आपका अलाउद्दीन खिलजी जो है किसकी हत्या कर देता है, आपका जलालुद्दीन खिलजी की। आप मूवी में देखे होंगे, ठीक है, जिसमें आपका <clears throat> मूवी देखने मत भीड़ जाना भाई, छोटे छोटे क्लिप है, देख सकते हो यूट्यूब में। देन उसके बाद है आपका द्वितीय शासक, अगर देखें हत्या करके कौन आया आपका अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में सबसे ज्यादा याद रखना है, तो याद रखिएगा इसका जो बचपन का नाम था अली गुरसप्पा, इसका नाम था बचपन का। और जो है इन्होंने अपनी राज्य अभिषेक कहाँ करवाया, बलबन के। बलबन की नीति को बहुत अपनाता था ये, ठीक है। लाल महल में बलबन ने क्या बनाया था, तो लाल महल, ये भी याद रखने योग्य बातें हैं, ठीक है। तो बलबन के लाल महल में इसने क्या कराया, अपना राज्याभिषेक करवाया, क्लियर। देन उसके बाद बारह सौ छियानवे में इसने अपने चाचा, मतलब मैंने बताया कि ये भतीजा किसका था, जलालुद्दीन खिलजी का, अपनी हत्या करके अपने शासन में बैठा। इसे भारत का प्रथम मुस्लिम शासक कहा जाता है, सम्राट कहा जाता है। इसका दरबारी कवि अमीर खुसरो था। अमीर खुसरो पढ़ते जाइएगा, देखिएगा कितने सारे लोगों का जो है आपका ये दरबारी कवि रहे हैं। मलिक काफूर, मलिक काफूर जो है इसका सेनापति था, ठीक है। और मलिक काफूर इसका सेनापति होने के साथ मलिक काफूर को जब खरीदा गया था गुजरात अभियान के समय में तो हजार दिनार में खरीदा गया था, तो इसीलिए जो है इसका नाम क्या रख दिया गया, हजार दिनारी। तो हजार दिनारी किसे कहा जा सकता है, इसे किसे कहा जाता है, तो ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि हजार दिनारी किसे कहा जाता है, आपका मलिक काफूर को। क्लियर है, आगे बढ़े तो मलिक नायाब बनाया था कहाँ का, अलाउद्दीन खिलजी ने इसे, ठीक है। आगे बढ़े, अब अलाउद्दीन खिलजी के समय में मंगोल आक्रमण कौन कौन हुआ भाई, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और जो है आपका अच्छी तरह से इसे याद कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो क्या क्या है इसमें, आपका मंगोल नेता कौन है, आपका सेना का नेतृत्व कौन कौन किया है, जिसमें याद रखना है कि एक प्रश्न पूछता है कि ऐसा कौन सा जो है आपका सेनापति था अलाउद्दीन खिलजी का जिसने, जिसकी जो है मृत्यु कर, मतलब जिसकी हत्या, जिस जिसकी मृत्यु हो गई मंगोल आक्रमण का, मंगोल आक्रमण के समय में, ठीक है। तो आपका रहा था वो जफर खां, मिलेगा आगे में, ठीक है। तो यहाँ देखो कादर खां है जो है उलुग खां के नेतृत्व में। कादर खां कौन था? मंगोल नेता था, है ना। ये नहीं समझ लेना कि इसी में कहीं कोई खां था, ठीक है। मंगोल लोग भी है खां खां लिखते थे। तो उलुग खां के नेतृत्व में सेना को पराजित कर दिया किसको? तो याद रखिएगा, इससे ये समझ में आता है कि अलाउद्दीन खिलजी के शासन काल के समय में मंगोल आक्रमण बहुत हुए और मंगोल आक्रमण बहुत होने की वजह से, ज्यादा होने की वजह से जो है आपका मंगोलों से रक्षा किसने की? अलाउद्दीन खिलजी ने भारत की, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रख सक, क्योंकि मंगोल बहुत ही क्रूर होते हैं, मतलब वो नहीं मतलब होते थे, मतलब वो लोग नहीं समझते थे किसी को भी, मतलब महिला बच्चे क्या है कुछ नहीं समझते थे। इवन ये था कि अगर गर्भवती महिला है तो उसके पेट से निकाल के बच्चों का गर्दन काट देते थे, इतने ज़्यादा वो क्रूर थे। तो जो है आपका अलाउद्दीन खिलजी के समय में उन लोग का डिफेंस किया गया। उसके बाद है सल्दी था जो कि जफर खां के नेतृत्व में आया था। जफर खां जो है इस समय खत्म, मतलब उसकी मृत्यु हुई आपका कुतलुग ख्वाजा के समय में जो है आपका जफर खां ने जफर खां ने पराजित किया था और इस समय जो है इसकी मृत्यु हो गई। तो इस प्रकार से याद रख सकते हैं, इसे स्क्रीनशॉट लेके ले लीजिए, ठीक है। वैसे इस प्रकार से प्रश्न पूछे नहीं जा सकते, लेकिन जफर खां के बारे में पूछा जाता है कि मंगोल आक्रमणकारी, मंगोल आक्रमण के समय में जो है उसकी मृत्यु हो गई थी। फिर उसके बाद है आपका अब इसके अध्यादेश। अब देखो भाई इसका नियम कानून एक ऐसा प्रशासन किया। अब ये सुल्तान बन चुका है, कौन? अलाउद्दीन खिलजी। अब अलाउद्दीन खिलजी जो है अपनी बाजार नियंत्रण और अपनी प्रशासन और अपनी सेना के लिए जो है आपका सबसे ज्यादा प्रख्यात रहा है दिल्ली सल्तनत में, ठीक है। अब ये क्या क्या चीज है तो देखो इसका जो अध्यादेश था ये कहता है कि एक सशक्त गुप्तचर व्यवस्था की स्थापना की जिसका नाम था बरीद। बरीद कहा जाता था गुप्तचर को, ये याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गुप्तचर को क्या कहा जाता था आपका? बरीद, ठीक है। उसके बाद यहां दिखेगा आपको कि अमीरों अमीरों को जो है, अमीरों को एक दूसरे से मिलने का मतलब इसने बैन कर दिया था, क्योंकि अमीर एक दूसरे से मिले नहीं, चर्चा होगा तो षड्यंत्र करेंगे दिल्ली सल्तनत को गिराने के लिए। तो अमीरों की जो है छोटे छोटे त्योहारों पे इसने बैन लगा दी। अगर कहा जाए कि प्राचीन इतिहास में ऐसा कौन सा शासक था जिसने छोटे छोटे त्योहारों को जो है बैन लगा दिया था, वो था अशोक। देन उसके बाद मध्यकालीन भारत के इतिहास में दिखाई देता है आपका अलाउद्दीन खिलजी, जिसने छोटे छोटे त्योहारों पर रोक लगा दी। फिर उसके बाद है शराब बंद करवाया इसने, शराब नशाखोरी बंद कराया इसने, है ना। इसके बाद आगे बढ़ते हैं कि आर्थिक नीति की जानकारी के लिए जियाउद्दीन बर्नी की कृत फिरोज शाह, हाँ ठीक है, तारीख फिरोज शाह में पता चलता है आपका कि अलाउद्दीन खिलजी जो है उसकी जो है इस प्रकार की नियंत्रण पद्धति रही है। और आगे क्या क्या है उसके बारे में पढ़ते हैं, आइए यहाँ देखिए। तो आपका मैंने बताया कि इस समय जो है आपका इस इस क्षेत्र में जो है अलाउद्दीन खिलजी ने जो है आक्रमण करके इस क्षेत्र को विजित किया था, ठीक है। आगे बढ़े उसके बाद है उत्तर के विजय की एक दृष्टि में अगर देखें तो गुजरात अभियान में जो है राजा कौन था आपका, कर्णदेव बघेल था, जो कि उलुग खान और नुसरत खान के नेतृत्व में पराजित हुए थे, ठीक है। तो इस प्रकार से ये सारी चीजें हैं जिसे याद करना अनिवार्य है, ठीक है। आगे बढ़े, उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी के समय में दक्षिण के राजा कौन कौन थे। अब देखो इसमें देवगिरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई। देवगिरी जब जो राज, राज्य था उसकी यादव वंश था और यादव वंश के रामचंद्र देव जो थे उस समय के राजा थे। यहाँ देख सकते हैं देवगिरी राज्य। तेलंगाना राज्य में कौन था, काकतीय वंश था, ठीक है। काकतीय वंश अभी भी मिलेगा, काकतीय यूनिवर्सिटी है वहाँ। प्रताप रुद्रदेव द्वितीय वारंगल, ठीक है। होयसल राज्य में होयसल वंश था, वीर आपका बल्लाल तृतीय, ठीक है। बल्लाल देव मत याद रख लेना, ठीक, तुरंत मूवी में पहुंच जाते हो। फिर उसके बाद है पांड्य वंश के वीर पांड्य मदुरा में, ठीक है। पांड्य वंश भी था इसमें, इसके शासनकाल में, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो दो नए कर लगाए इसने। कौन कौन से कर लगाए देखो भाई, एक था आपका घरी और एक होगा आपका चराई, ठीक है। चराई कर और आपका घरी बोलते थे, गढ़ी लिखा गया क्या, क्षमा चाहूंगा, ठीक है। या घड़ी याद रखो या घरी याद रखो, जो भी याद रखो याद होना चाहिए भाई, ठीक है। घड़ी किसके लिए लगाएगा, तो घर दिखाई दे रहा है इसमें, तो घर दिखाई दे रहा है तो किस क्या होगा आपका घर में लगाने जाने वाला कर। और चराई कर जो था आपका दुधुआ पशु में, दुधारू पशु जो होते थे उसमें लगाने वाला कर था इसका। उसके बाद देखिए जजिया लगाया, तो जजिया किन लोग के ऊपर लगाया था, गैर मुस्लिमों में। गैर मुस्लिम जो जितने थे, जो मुस्लिम नहीं थे उनके ऊपर जजिया कर। और जकात लगाया था इसने मुस्लिमों पर कि जकात देना अनिवार्य है आप लोगों को। फिर उसके बाद अगर देखा जाए तो खम्स लगा, खम्स एक कर लगाया जाता था जो जिनके इनके ऊपर लगाया जाता था, सैनिकों के ऊपर लगाया जाता था, लिखाया होगा इधर उधर कहीं, ठीक है। तो ये रहा खम्स, ठीक है। खुम्स या खम्स कहा जाता है, जो कि आपका जितने भी उसके सैनिक थे लूटपाट करते थे तो उसका आपका तीन चौथाई कर लेता था, ठीक है। इस प्रकार से याद रख सकते हैं। अब भू राजस्व याद रखना है, इसी की वजह से जो है सबसे बेकार नीति रही है इसकी। क्या थी आपका कि भू राजस्व जो है आपका जितना भी आपका कृषि, अगर कृषि कर कहा जाए या भू राजस्व कहा जाए तो आपका क्या रहा है इसका एक बटे दो, मतलब फिफ्टी परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। अरे बाप रे, क्षमा चाहूंगा छात्र, ठीक है। तो आपका फिफ्टी परसेंट टैक्स ले लेता था कृषि कर, कौन झेल पाएगा इसको ऐसे में, ठीक है। उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित बाजार नियंत्रण, तो बाजार नियंत्रण भी जो है इसका सिस्टमेटिक था। दरअसल इसका सैनिक पद्धति और बाजार नियंत्रण के लिए ये सबसे ज्यादा प्रख्यात रहा है। कैसे कि सैनिक पद्धति कहा जाए तो इसने जो है एक सिस्टमेटिक मतलब सेना बनाई, जिसको आपका दो पद्धति द्वारा जो है उसका मतलब निर्माण किया। यहाँ लिखाया नहीं है, बता देता हूँ। एक था आपका दाग और एक था आपका हुलिया। क्या था? दाग और हुलिया। अब दाग और हुलिया क्या था भाई? तो दाग हुलिया, दाग मतलब कि आपका घोड़े को, जो भी आपका सेना में घोड़ा होगा तो उस घोड़ा को जो है आपका दाग देते थे। दाग देते थे मतलब कि सील टाइप का लगा देते थे, जिससे कि घोड़ा सेना का है ये पता चल सके। हुलिया मतलब कि एक पर्टिकुलर ड्रेस बनाया उसने, किसके लिए? अपनी सेना के लिए। तो दाग और हुलिया पद्धति अपनी सेना के लिए इसने प्रारंभ किया।
उसके बाद देखिए कि बाजार नियंत्रण देखते हैं कि सराय अदल कपड़ा बाजार था, गल्ला बाजार, अनाज बाजार था, पशु एवं गुलाम बाजार भी इसके समय में फेमस था। उसके बाद बाजार नियंत्रण के लिए जो है अधिकारी नियुक्ति किए थे, तो दीवाने रियासत नाम का मतलब आपका मतलब व्यक्ति नियुक्त किया था, दीवाने मुस्तखराज नाम का व्यक्ति नियुक्त किया था। सहनाए मंडी, ये सहनाए मंडी क्या है भाई, ये इंस्पेक्टर है, मतलब इंस्पेक्टर भी इसने जो है नियुक्त किया था, इसको सहनाए मंडी नाम दे दिया। बरीद बताया मैंने इससे पहले कि गुप्तचर था, जो कि गुप्तचर के रूप में इसने नियुक्त किया था। तो इस प्रकार के तथ्य सीधा सीधा प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के निर्माण कार्य देखें तो देखो इसके निर्माण कार्य में कुतुबुद्दीन ऐबक के क्या बताया आपका कुतुब मीनार, तो कुतुब मीनार के बाजू में इसने नया कुतुब मीनार बनाने का स्वप्न देखा, लेकिन बना नहीं पाया। क्या उसने जो है इंजीनियरिंग ठीक से नहीं की। अलाई मीनार नाम से एक मीनार बनाई। देन उसके बाद देखेंगे कि आपका जो अलाई कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद जो थी, कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद को जो है के सामने जो है अलाई दरवाजा इसने बनवा दिया, बस इसके सिवा और क्या है, है ना। इसने दिल्ली में कुशक ए सीरी, हाँ सीरी का किला बनाया है, बिल्कुल सही है, ठीक है। हजार खम महल जैत खाम, सॉरी आपका जमायत खाना के नाम से, जमात खाना होता है, जमायत लिखा गया है यहाँ, ठीक है, इसलिए जैत खाम जैसे निकल गया। जैत खाम हमारे छत्तीसगढ़ की एक परंपरा है जो कि आपका सतनाम पंथ द्वारा अपनाया जाता है, उसकी पूजा की जाती है। तो आपका जमात खाना मस्जिद का निर्माण करवाया। उसके बाद है आपका अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु हो गई तेरह सोलह में। इसके समय में दरबारी कवि कौन कौन था? अमीर खुसरो था, जिसने कि आपका खजाइनुल फतह लिखा, रिहला लिखा इब्ने बतूता ने, और ईसामी लिखता है आपका फुतूह सलातीन। क्या लिखता है? फुतूह सलातीन। किसने? ईसामी ने। तो इसे याद रखना अनिवार्य है, यहाँ से प्रश्न सीधा सीधा पूछता है, ठीक है। तो क्या क्या बताया मैंने? अमीर खुसरो क्या क्या लिखा है आपका? खजाइनुल फतह। रिहला किसने लिखा है आपका? इब्ने बतूता ने। और ईसामी क्या लिखता है आपका? फुतूह फुतूह सलातीन, ठीक है। थोड़ा सा फिसल जाता है, लेकिन एक बार दिमाग में अगर कैच हो जाए, दो तीन बार अगर पढ़ लिया जाए, तो जो है आपको पेपर हॉल का प्रेशर आपका मेंटेन हो जाएगा। आगे बढ़े, उसके बाद है कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी। उतना ज़्यादा मतलब वो नहीं है, ये जो इसके बारे में याद रखने वाली चीज़ें बस लिख दी गई है यहाँ। एकमात्र मुस्लिम शासक जिसने अपने अपने आप को मुस्लिम धर्म का खलीफा घोषित कर लिया, ठीक है। वैसे अगर कहा जाए तो आपका अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी जो है अपना एक नया धर्म बनाना चाहता था, नया धर्म का जो है निर्माण करना चाहता था, लेकिन जो है उलेमाओं ने उसका विरोध कर दिया कि आप ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। फिर उसके बाद है नसरुद्दीन खुसरो शाह, तो इसको ये भी जो है पैगंबर का सेनापति की उपाधि धारण की। और गाजी मलिक इसके समय में सेनापति था, जिसको जो है गयासुद्दीन तुगलक के बारे में जाना जाता है, इसकी हत्या करके तुगलक वंश की स्थापना कर दी। तो अगला सेगमेंट स्टार्ट होगा हमारा तुगलक वंश का, क्लियर है। आगे बढ़े, अब यहाँ से प्रारंभ होता है हमारा प्रश्न। तो प्रश्न सोच समझ के पढ़ना है, अधिकतर जो है अलाउद्दीन खिलजी से ही प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आपको देखने को मिलेगा। तो कौन सा सुल्तान नया धर्म चलाना चाहता था किंतु उलेमा लोगों ने विरोध कर दिया। अभी इससे थोड़ी देर पहले बताया कि अलाउद्दीन खिलजी एक ऐसा शासक था जिसने जो है आपका नया धर्म चलाना चाहता था और उलेमाओं ने इसका विरोध किया। उलेमा कौन होते हैं? धर्मगुरु होते हैं। धर्मगुरु से तात्पर्य यह है कि जिस प्रकार जो है हमारे अगर भारत के दृष्टिकोण से देखें तो चर्च में फादर होते हैं, आपका मंदिर में पंडित जी होते हैं और आपका मस्जिद में मौलाना साहब होते हैं, तो उन्हीं के बीच में जो है आपका मौलाना साहब लोग के बीच में कौन होता है आपका उलेमा होते हैं। तो उलेमाओं ने इसका विरोध किया, तो कौन हो जाएगा इसका आपका अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन बस लिखा है भाई इसमें, ठीक है। आगे बढ़े, अगला है सुल्तान के रूप में अलाउद्दीन खिलजी द्वारा अपने दक्षिणी अभियान के निम्नलिखित में से किस राज्य को प्रथम विजित किया था? तो याद रखिएगा कि सुल्तान के रूप में दक्षिणी राज्य को प्रथम विजित करने वाला क्षेत्र कौन था आपका? आप नक्शे में देख सकते हैं, यहाँ नक्शा दिखाई देगा आपका देवगिरी। देवगिरी को सबसे पहले प्रथम बार जो है अलाउद्दीन खिलजी जाता है, आक्रमण करता है और उस क्षेत्र को विजित कर लेता है। तो आइए प्रश्न की ओर बढ़े जिससे कि हमारा दृश्यम दिमाग में बना रहे, है ना, विजुअलाइज कर सके हम कि देवगिरी वाला क्षेत्र था जहां पर आपका अलाउद्दीन खिलजी ने सुल्तान का पद धारण करके उस क्षेत्र को विजित किया था। क्लियर है, आगे बढ़े। अगला है कि दिल्ली के किस सुल्तान ने बाजार मूल्य नियंत्रण नीति लागू की? बताया ना कि दीवाने मुस्तखराज, दीवाने रियासत, बरीद, सहना, ये सारी चीजें जो है आपका किसने चालू किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। सारी चीजों को याद रखना जरूरी है भाई, पूछता है सीधा, है ना। और बाजार नियंत्रण में हर चीज के लिए हर चीज को सिस्टमेटिक कर दिया था, इसके समय में करप्शन बिल्कुल बंद हो गया था, ठीक है। अब जो है क्योंकि नशा वगैरह सब चीज में बैन लगा दिया था, नशा करेगा व्यक्ति, नशा करेगा तो क्या करेगा, नशा करेगा तो आपका इधर उधर जो है आपका हुड़दंग मचाएगा, तो सारी चीजों को बंद कर दिया था, ठीक है। और नशा करके बहुत सारी चीजें उगला भी ली जाती है, उगला भी ली जाती है मतलब प्रशासन के लिए ठीक नहीं है, ठीक है। नशा बहुत बेकार चीज है, बिल्कुल नशा का जो है आप विरोध करिए छात्र जीवन में, और बिल्कुल जो है आपका फिटनेस करिए, अच्छे से अपना हेल्थ का ध्यान दीजिए और आपका आगे बढ़िए, फोकस रहिए अपने लाइफ में। नशा बहुत बेकार चीज है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस दिल्ली सुल-, सुल्तान ने राज्य द्वारा वैतनिक एक विशाल स्थायी सेना का निर्माण कराया? ये तो मैं आपको बताया नहीं। याद रखिएगा कि इससे पहले बताया कि दाग एवं हुलिया पद्धति के लिए सैनिक व्यवस्था का निर्माण किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। और अलाउद्दीन खिलजी जो है अपना जो आपका एक साल का वेतन जो है किसको देता था? पूरा एक साल का वेतन देता था सैनिकों को। तो इसीलिए जो है सेना में लोग इसीलिए रहते थे कि उसको जो है वेतन प्राप्त होता था, लेकिन एक साल के लिए था, साल भर का पूरे बारह महीने का एक बार जो है पेमेंट करता था, ठीक है। तो कौन करता था? अलाउद्दीन खिलजी। कहाँ गया भाई? बिल्कुल जो है इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ऑप्शन यहाँ नहीं दिखाई दे रहा है, अलाउद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी लिखा है, तो कोई सा ऑप्शन ये नहीं होगा। इसका जो आंसर होगा आपका अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी आपका खिलजी। क्लियर है, इसका कोई सा आंसर नहीं होगा इसमें। सीधा याद रखना है कि अलाउद्दीन खिलजी वो शासक था जिसने अपनी स्थायी सेना बनाई और स्थायी सेना बनाने के साथ वेतन पद्धति प्रारंभ की और दाग और हुलिया की पद्धति अपनाई इसने। क्लियर है, आगे बढ़े। अगला है निम्नलिखित में से दिल्ली के किस सुल्तान के समय में दक्षिण भारत में विजित किया गया? तो कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। क्लियर है।
अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली के समय में आप सॉरी आपका दक्षिण भारत में विजित क्षेत्र अपनाया, बताया मैंने देवगिरी वाला क्षेत्र। अब यहाँ देखते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन के दक्षिण अभियान के धन प्राप्ति के अभियान थे। अच्छा, कथन और कारण वाला है, ओके देख लेते हैं। कथन ए है, अलाउद्दीन के दक्षिणी अभियान धन प्राप्ति के अभियान थे। हाँ बिल्कुल सही है, धन प्राप्ति के अभियान थे। यह दक्षिणी राज्यों को कब्जे में करना चाहता था, ऐसा कुछ नहीं है, वो उन्हीं को सौंप देता था, धन प्राप्ति के लिए आता था। मुख्य उद्देश्य था आपका कहाँ का, समुद्री व्यापार करना। आप जैसे देखें, एक प्रकार से एक नजर देखें दक्षिण भारत की ओर, इस प्रकार से अगर दक्षिण भारत है तो गुजरात में आक्रमण ही किया था वो, दिल्ली से यहाँ से आके दिल्ली से आक्रमण करने का उद्देश्य ये था कि उसे जो है आपका पश्चिमी तट मिल सके और जो है वो विदेशी व्यापार कर सके। तो ये गलत होगा भाई, आर गलत है। तो कहाँ दिखाई दे रहा है, ए तथा आर दोनों सही है, बिल्कुल गलत है। ए तथा आर दोनों सही है, बिल्कुल गलत है। ए सही है परंतु आर गलत है, ये हो जाएगा इसका आंसर। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है हमारा, कौन सा सुल्तान नया धर्म चलाना चाहता था किंतु उलेमा लोगों ने विरोध कर दिया? फिर से वही प्रश्न है, अलाउद्दीन खिलजी। क्लियर है, आगे बढ़े, दो बार रिपीट हो गया, क्षमा चाहूंगा। दिल्ली के किस सुल्तान ने सिकंदर सानी की मनोपाधि, मनोपाधि धारण की, मतलब उपाधि धारण की? याद रखिएगा, जो है आपका अपने आप को भारतीय सिकंदर कहता था कौन? अलाउद्दीन खिलजी, और इसकी उपाधि थी सिकंदर सानी की। ठीक है, मतलब सिकंदर के शान के समान इसकी शान है, ऐसा मतलब ये बुलवाता था अपने से, तो अलाउद्दीन खिलजी। क्लियर, आगे बढ़े। अगला अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में किसकी मंगोल के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हुई? बताया था मंगोल के विरुद्ध लड़ते हुए किसकी मृत्यु हो गई थी? जफर खां की मृत्यु हो गई थी। क्लियर है, आगे बढ़े। अगला है रानी पद्मावत, पद्मिनी लिखा है, पद्मावती होगा जी, है ना। रानी पद्मावती का नाम अलाउद्दीन की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है, जाना जाना नहीं होगा, ये जोड़ा होगा जाता है। उनके पति का नाम क्या था? चलो जी, कौन कौन देखा है? <laughs> सॉरी, कौन कौन मतलब पद्मावत देखा है, तो उसमें आप लोग को समझ में आ जाएगा। राणा रतन सिंह जो है, जो आपका रजन नहीं होगा ना, ये रतन सिंह होगा, महाराणा, क्षमा चाहूंगा, इसमें रतन होगा, ठीक है, तो इसको ता कर लीजिएगा। राणा रतन सिंह जो थे आपके, उनके पति थे, किसके? आपका रानी पद्मावती के। क्लियर है, आगे बढ़े। अगला है बाज नियंत्रण प्रथा लागू की। बाजार होगा भाई, बहुत सारा जो है आपका इसमें आपका टाइपिंग मिस्टेक है, क्षमा चाहूंगा थोड़ा। बाजार नियंत्रण प्रथा लागू किसने की? तो बाजार नियंत्रण प्रथा बार बार बता रहा हूं कि अलाउद्दीन खिलजी ने प्रारंभ की। क्लियर है, आगे बढ़े। अगला है सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए, सूचियों को नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। क्लियर है भाई, ठीक है। अब देखो ये है आपका जहां जहां आक्रमण किया है वहां वहां के राजा कौन कौन है। ठीक है भाई, बनाते हैं।
रणथंभौर होगा, रणभंभौर लिखाया वहां, ठीक है, तो रणथंभौर होगा वो, क्लियर। रणथंभौर के शासक थे हमीरदेव, रणथंभौर के शासक थे, बताया मैं आप लोग को हमीरदेव। तो एक का तीन दिख रहा है, एक का तीन, अरे ये देखो आंसर मिल गया छात्रों, क्लियर है। तो आपका क्या हो जाएगा, चित्तौड़ के कौन थे, चित्तौड़ लिखा है वहां, चित्तौड़ कर लीजिएगा। राणा रतन सिंह बिल्कुल सही है। देवगिरी के कौन थे आपके, देवगिरी के राजा राय चंद्र सिंह और गुजरात के कर्णदेव। तो इसे याद रखना है, मेंशन कर लीजिएगा नक्शे में। आगे बढ़े, <clears throat> Alauddin Khilji के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था, देवगिरी का शासक कौन था, तो याद रखिएगा आपका <clears throat> Ramchandra देव। रामचंद्र देव जो थे आपके इस समय देवगिरी के शासक थे, क्लियर है। आगे बढ़े, अगला है किस सुल्तान के काल में खालिसा भूमि अधिक पैमाने में विकसित हुई। खालिसा भूमि यानी खालसा भूमि से है कि याद रखिएगा जितनी भी दान वाली भूमि थी, अलाउद्दीन खिलजी, हम प्रश्न में ही कर लेते हैं इस चीज को, अलाउद्दीन जो है जितनी भी दान वाली भूमि होती थी उसको क्या करता था आपका खालसा भूमि में, सरकारी भूमि में परिवर्तित कर देता था। तो आपका खालसा भूमि में सबसे ज्यादा जो है आपका किसी में अगर किसी के शासनकाल में हुआ तो अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में हुआ। दरअसल ये पहुंच गए थे महाशय जो है आपका दिल्ली, दिल्ली में थे हजरत निजामुद्दीन औलिया। हजरत निजामुद्दीन औलिया के दरबार में गए और बोले कि आप जो है दान वाला भूमि को छोड़ो, तो बोले हमारे पास दस रास्ते हैं, आप जितने बार आओगे हम नौ में से किसी में से निकल जाएंगे, ऐसे करके। तो बाद में जो है <clears throat> उस क्षेत्र को उलेमाओं द्वारा बोलने पर नहीं लिया। किस सुल्तान ने जमीन में फसल की नपाई का आधा राजस्व, मतलब फिफ्टी परसेंट बताया था ना अभी थोड़ी देर पहले, तो कौन होगा आपका राजस्व के रूप में दा, दावा किया आपका अलाउद्दीन खिलजी, पूरा का पूरा पचास प्रतिशत ले लेता था, ठीक है। आगे बढ़े, अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली में मूल्य नियंत्रण लागू किया, ठीक है, किया था भाई, है ना। फिर उसके बाद है वह दिल्ली में अपने राजभवन के निर्माण में लगे हुए कारीगरों को कम वेतन देना चाहता था। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, ये सब कुछ भी बना रहे हैं, ऐसा नहीं है, बस ये सही होगा, ये सही होगा। तो कथन और कारण देखें भाई, तो कथन सही है तो ए तथा दोनों सही तो हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता, ए ए सही है तो ये हो जाएगा इसका आंसर। आर गलत है, बिल्कुल गलत है, मतलब रीजन गलत है, कारण गलत है। आगे बढ़े, निम्न कथनों पर विचार कीजिए जो अलाउद्दीन खिलजी से संबंधित है। ओके, उसने कृष्ट जमीनों की पैमाइश, पैदाइश के होगा, पैदाइश के बाद, पैमाइश नहीं होगा वो पैदाइश होगा, के बाद जमीन की मालगुजार वसूल की। ओके ठीक है, सही है, ये तो था मालगुजार वसूली करता था। Then उसके बाद अगला क्या है, उसने लगान व्यवस्था को अपनी पूरी सल्तनत में लागू किया। नहीं, लगान व्यवस्था ऐसा कुछ नहीं किया था। उसके, उसने प्रांतों के गवर्नरों के अधिकारों को समाप्त किया। हाँ, प्रांतों के गवर्नरों के अधिकारों को समाप्त किया। तो एक और तीन सही होगा, बाकी गलत है, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। आगे बढ़े, अगला है, बाजार कीमतों को नियंत्रित करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी के प्रयास ने, ओके ठीक है, कृषि को उन्नत किया, सिर्फ सामंतों दरबारियों को फायदा पहुंचा, ऐसा नहीं है, बहुत सफलतापूर्वक की शासकों को बाजार से दूरी की, इसमें कुछ त्रुटि है छात्रों, क्षमा चाहूंगा, इसको डिलीट मारेंगे अपन। आगे बढ़ते हैं, निम्न मुस्लिम बादशाहों को, क्योंकि इसमें कुछ दिखाई दे ही नहीं रहा है, कुछ भी नहीं है इसमें, कुछ ना कुछ गड़बड़ है इसमें, ये तो हो ही नहीं सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये नया चाहिए टाइप का वर्ड होगा तो इस प्रकार का आंसर हो सकता है, लेकिन क्या है लिखा है उसको थोड़ा कंफ्यूजन है। निम्न मुस्लिम बादशाहों में से किस एक ने मूल्य नियंत्रण, नियंत्रण होगा नहीं होगा, ये नियंत्रण पद्धति को पहली बार लागू किया, तो किसने किया? अलाउद्दीन खिलजी। सब जगह अलाउद्दीन खिलजी मिलेगा आप लोग को, लेकिन इसकी व्यवस्था भी मालूम होनी चाहिए, दूसरे भी शासक दिखेंगे तो आपको उसी प्रकार की परंपराओं से याद ना कर लेना। निम्न में से किस सुल्तान ने बाजार सुधार लागू किया? तो अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार बाजार सुधार लागू किया। देखो हमेशा जो है निरंतर पूछे जा रहा है, बाजार नियंत्रण, बाजार नियंत्रण। ये रहा पिछली कक्षा में पूछा गया प्रश्न कि निम्नलिखित में कौन सा कथन बलबन से संबंधित सही नहीं है। ठीक है भाई, इसने नियामत एक खुदाई का सिद्धांत प्रतिपादित किया, बिल्कुल सही है। इसने इक्तादारी व्यवस्था का प्रारंभ, इक्तादारी ये थोड़ी ना चालू किया था, इक्तादारी जो है आपका कुतुबुद्दीन ऐबक और आपका इल्तुतमिश के समय में चालू हुआ था, तो इक्तादारी जो है आपका इसके समय में नहीं होता। तुर्कान चहलगानी के प्रभाव को समाप्त किया, बिल्कुल सही है। बंगाल के विद्रोह का दमन किया, हाँ बंगाल के विद्रोह का भी दमन किया था इसने, लेकिन वो बहुत डिटेल है, लेकिन याद रखना है इसने इक्तेदारी व्यवस्था को प्रारंभ किया। अगला प्रश्न यहाँ देखने को मिलेगा जो आप लोग को बनाना है, सल्तनत काल में सार्वजनिक वितरण प्रणाली किसने प्रारंभ की थी? सार्वजनिक वितरण प्रणाली पहले पता होना चाहिए, ठीक है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली का सेंस लगाइए, फिर उसके बाद जो है आपका पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो होता है उसे पता लगाइए, फिर उसके बाद जो है इसे बनाइए। आशा करता हूं मेरी चीज सारी बातें आप लोगों को समझ में आई होगी। ज़्यादा समय ना लेते हुए इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।